Hello everyone, आप सबका स्वागत है Reshma's Tasty Food channel में। आज हम बनाने वाले हैं Edible चूहा, Edible माउस, Edible rat, यानी कि हम चूहे के शेप का कुछ डिज़र्ट बनाने वाले हैं जिसे हम खा भी सकते हैं, डेकोरेट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप इसे केक पर रख सकते हो या फिर बच्चों की पार्टी हो तब भी आप इसे बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी।
केक बनाने के लिए जो premix हम यूज़ करते हो, premix यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप इतना लिया है, चॉकलेट premix लिया है, इसमें पानी डाला है और हाफ टी एस पी इतना तेल डालकर इसका बैटर बनाया है। मोल्ड को मैंने ऑयल से ग्रीस किया है, ऊपर से premix से ही डस्टिंग किया है। इससे पहले मैंने ओवन या फिर कढ़ाई जिसमें आप बेक करने वाले हो प्री हीट करना ज़रूरी है, तो मैंने कढ़ाई को प्री हीट किया है। अब इस टीन को हम बेक करने के लिए रख देंगे। पंद्रह से मिनट बीस मिनट के बाद हमारा स्पॉन्ज बेक होके तैयार है। आधा स्पॉन्ज ही मैंने यहाँ पर इस बाउल में लिया है। ये मिल्क कंपाउंड है, आप मिल्क या फिर डार्क चॉकलेट कंपाउंड कोई भी यूज़ कर सकते हो। वन फोर्थ कप इतना लिया है मैंने और इसे हम डबल बॉइलिंग मेथड से मेल्ट करेंगे। तो टीन में ही मैंने गर्म पानी डाल दिया है और इसमें मैंने एक चम्मच इतना गर्म दूध डाला है। यहाँ पर मैंने premix से बनाया है, लेकिन आप सिर्फ ट्रफल से भी ये Edible चूहा बना सकते हो। हाफ टी एस पी इतना बटर डाला है ताकि शाइन भी आ जाए और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे हमें फ्रिज में रखना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो दस से पंद्रह मिनट के बाद इस premix के हम गोले बनाएंगे। जो premix से हमने केक बेक किया है इसके गोले बनाएंगे। इस गोलों को हम इस तरह का शेप देंगे जिस तरह का चूहा होता है। तो जित-, जितना मैंने premix का स्पॉन्ज लिया था आधा, उसमें मेरे दो चूहे बनके तैयार हो रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने एक ऑलरेडी बना के रखा है। इस तरह का शेप देने के बाद जो दूसरा थोड़ा सा गोला लेकर हमें उसकी पूंछ भी बनानी है, पतली छोटी सी, क्योंकि हम चूहा भी छोटा छोटा बना रहे तो। तो यहाँ पर हमने पूंछ भी चिपका दी है। अब चूहे के कान के लिए हम जेम्स की सेम कलर की गोलियाँ चिपकाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ये ब्लू कलर की गोलियाँ चिपका दी है जेम्स की। केक डेकोरेटिव के लिए हम जो सिल्वर बॉल्स यूज़ करते हैं Edible, वही यहाँ पर मैंने आँखों की जगह पर चिपकाए हैं और एक नोज़ की जगह पर। इसी तरह यहाँ पर हमारे Edible चूहा, खाने का चूहा बनके तैयार, जिसे आप बच्चों की डिज़र्ट पार्टी में या फिर केक को डेकोरेट करने के लिए यूज़ कर सकते हो।